Hello everyone, welcome to my channel आज हम बनाएंगे भरवा लाल मिर्च का अचार तो चलिए शिरू करते हैं इसकी डीटेल रेसिपी यहाँ पे मैंने लाल मिर्च लिया है बड़ा वाला उसे पीछे से काट के इसे अच्छे से धो के दूप में कम से कम 11 से 12 घंटे तक सूखने के लिए दे दिया था अब इसका अंदर का सारा बीज निकाल लेना है पर उसे फेकना नहीं है सिर्फ यह जो लाल रेशे हैं अंदर उसे फेकना है बीज रखना है क्योंकि यह मसाले में डालेंगे अब मसाले की तयारी होगी इन सभी मसालों को अच्छे से रोस्ट करके पीसना है यहाँ पे मैंने हिंग भी लिया है पर उसका फोटो मैंने यहाँ पे नहीं लिया है तो make sure कि आप hing भी ले ले, यहाँ पर मैंने soft लिया है, लाल सुखी मिर्च, यलो और black mustard feed, धनिया, मेथी, मंगरेला और अजवाईन, साथ में मैंने जीरा और थोड़ा सा गोल की भी लिया है इन सभी को अच्छे से roast करके पीसना है, पर हींग, मंगरेला, अजवाईन को पीसना नहीं है, उसे सिर्फ roast करना है तब सारे मसाले roast हो के grind हो चुके हैं, मैंने हापे mustard oil लिया है, आप इसे कच्छा भी रख सकते हैं या फिर थोड़ा सा करम भी कर सकते हैं, सारे पिसे हुए मसालों को डालने के बाद, उसमें काला और सफेद नमक डाल दें, स्वाद अनुसार फिर रामचूर पाउडर, उसके बाद इसमें तेल डाल कर, इसे अच्छे से मिला ले हाथ से सारे मसाले और तेल डालने के बाद इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर ले ताकि कोई भी लंप्स ना रहे किसी मसाले का मैं इसमें मिर्चा का बीज भी डाल रही हूँ जो मैंने पहले बचाया था जब मसाला रेडी हो जाए तो इसे मिर्चे के अंदर भरना शुरू कर दे मेक शूर कि आप इसे अच्छे से भरे अंदर तक नई तो नीचे से वो खाली रहेगा और सिर्फ उपर भरा हुआ रहेगा फिर इसे इस तरह के जार में रख दे ताकि वो टाइटली एक दुसरे में चिपका रहे और जादा खाली ना हो फिर इसमें तेल डाल दे आप तेल को कच्छा भी डाल सकते हैं या फिर थोड़ा सा गरम करके भी डाल सकते हैं Make sure कि आप तेल डालते से में hesitate ना हो ये नमक और तेल के मदद से ही गलेगा ये बन के अब इल्कुल ready है अब इसे सिर्फ धूप में या फिर आप घर में भी रखके छोड़ सकते हैं गलने के लिए अगर आपको ये विडियो और रेसेपी अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब इस विडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना नहीं भूलिएगा थांक यू सो मच पर वाचिंग बाई